नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की नई अपडेट में। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं कि एयरलाइंस और ट्रैवल से कौन-कौन सी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। पहली बड़ी खबर की जानकारी लेते हैं, जिसके अनुसार आप सभी लोगों को पता होगा कि इस समय भारत में जैसे जैसे कोरोना वायरस के केसेस कम हो रहे हैं, वैसे वैसे अब राज्य सरकारें अपनी तरफ से लागू किए गए सभी नियमों को ख़त्म कर रही है। यहाँ पर महाराष्ट्र की गवर्नमेंट की तरफ से भी अब मास्क को लगाना कंपलसरी नहीं रखा गया है, यानी कि अब आप मुंबई में या फिर आप महाराष्ट्र में बिना मास्क के भी कहीं पर भी जा सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ ये ज़रूर बोला गया है कि जो लोग भी फ़्लाइट से ट्रैवल करते हैं, जो लोग भी एयरपोर्ट जा रहे हैं, उन सभी लोगों के लिए मास्क लगाना अभी भी कंपलसरी है। फ्रेंड्स, अगली खबर यहाँ पर सिंगापुर को लेकर सामने आ चुकी है। आपको बता दें कि सिंगापुर की गवर्नमेंट अब सभी विजिटर लोगों के लिए भी अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को ओपन कर चुकी है, यानी कि ऐसे लोग जो कि सिंगापुर अब घूमने के लिए जाना चाहते हैं वो सभी लोग भी ट्रैवल कर सकते हैं। इससे पहले सिंगापुर की गवर्नमेंट ने सभी वर्क वीज़ा और दूसरे वीज़ा वालों के लिए अपने बॉर्डर को ओपन कर दिया था, लेकिन अब यहाँ पर विजिटर लोगों के लिए भी फ़्लाइटें खोल दी गई है। विजिटर लोग भी अब सिंगापुर में ट्रैवल करके जा सकते हैं। यदि वो फुली वैक्सीनेटेड हैं तो उनको सिंगापुर में जाने के बाद क्वारंटीन में नहीं रहना पड़ेगा। फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर लखनऊ एयरपोर्ट से जान लेते हैं। लखनऊ एयरपोर्ट से फुल कैपेसिटी पर इंटरनेशनल फ़्लाइटों को ओपन कर दिया गया है। बहुत सारे लोग जो कि गल्फ़ देशों में ट्रैवल करके जाना चाहते हैं, उन सभी लोगों की तरफ से यहाँ पर कंप्लेन सामने आ रही है कि लखनऊ एयरपोर्ट से ट्रैवल करना काफ़ी महंगा हो रहा है। यहाँ पर फ़्लाइट्स की किराए जो हैं वो काफ़ी महंगी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बहुत सारे यूपी और बिहार के जो लोग हैं, यदि वो लोग गल्फ़ देशों में ट्रैवल करना चाहते हैं तो उन सभी लोगों के लिए लखनऊ एयरपोर्ट से ट्रैवल करना काफ़ी आसान होता है, जिसका फ़ायदा इस समय एयरलाइंस कंपनियां उठा रही है। और लखनऊ एयरपोर्ट से जितनी भी फ़्लाइटें ऑपरेट हो रही है गल्फ़ देशों के लिए, उनकी टिकट काफ़ी ज़्यादा महंगी पड़ रही है। फ्रेंड्स, एक और बड़ी खबर यहाँ पर इंडिगो एयरलाइंस से भी जान लेते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि इंडिगो एयरलाइंस के चीफ कमर्शियल ऑफिसर, जिनका नाम बिली बोल्टन है, उन्होंने इंडिगो एयरलाइंस से रिजाइन कर दिया है और इनका इंडिगो एयरलाइंस में लास्ट वर्किंग डे जुलाई महीने का रहने वाला है। आपको बता दें कि इंडिगो एयरलाइंस के लिए ये काफ़ी बड़ा झटका है, क्योंकि इससे पहले इंडिगो एयरलाइंस के सीएफओ ने भी रिजाइन कर दिया है और अब यहाँ पर इंडिगो एयरलाइंस के चीफ कमर्शियल ऑफिसर्स भी इंडिगो को छोड़कर जा रहे हैं। एक और अपडेट यहाँ पर कुवैत जाने वाले लोगों को लेकर सामने आ रही है। जो लोग भी कुवैत के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं, आपको बता दें कि कुवैत के लिए अब बेंगलुरु और कन्नूर एयरपोर्ट से सीधी उड़ानें एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से चालू कर दी गई है। इसकी जानकारी खुद यहाँ पर एयर इंडिया एक्सप्रेस ने अपने ट्विटर हैंडल अकाउंट से ट्वीट करके बताया है, जहाँ पर उन्होंने जानकारी दी है कि यदि अब आप कुवैत के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं तो अब आप सीधे बेंगलुरु या फिर कन्नूर एयरपोर्ट से ट्रैवल कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, अगली खबर के अनुसार भारत सरकार ने जब से ई वीज़ा की फैसिलिटी ओपन करी है उसके बाद से ही दुनिया भर के लोग अब भारत में ट्रैवल करना शुरू कर चुके हैं। यहाँ पर जो खबर सामने आ रही है उसके अनुसार टोटल 60 इंटरनेशनल एयरलाइंस कंपनियां इस समय भारत में अपनी इंटरनेशनल फ़्लाइटों को ऑपरेट कर रही है और दुनिया के 100 से अधिक देशों के लोग अब भारत में ट्रैवल करना शुरू कर चुके हैं। इन सब के अलावा यहाँ पर बेंगलुरु, मुंबई और दिल्ली जैसे एयरपोर्ट से भी खबरें सामने आ रही है कि इन सभी एयरपोर्ट पर फुल कैपेसिटी पर इंटरनेशनल फ़्लाइटें ऑपरेट होनी शुरू हो गई है। यानी कि जितनी फ़्लाइटें कोरोना वायरस आने से पहले ऑपरेट होती थी, लगभग उतनी फ़्लाइटें फिर दोबारा से इन सभी एयरपोर्ट से चालू हो चुकी हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। ऐसी और खबरों को रेगुलर बेसिस पर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।